नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मैट्रिक और इंटरमीडिएट का परीक्षा शुल्क हो सकता है वापस। मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा रद्द होने के बाद अब परीक्षा के लिए छात्रों से लिए गए शुल्क वापस हो सकते हैं। बता दें, परीक्षा नहीं होने की स्थिति में उत्तर पुस्तिका, प्रश्न पत्र, परीक्षा की गार्डिंग और उसके मूल्यांकन खर्च की राशि छात्र छात्राओं को वापस की जा सकती है। झारखंड एकेडमिक काउंसिल बोर्ड के साथ साथ सीबीएसई से इसकी मांग उठने लगी है। वहीं पिछले महीने ही बिहार बोर्ड ने कंपार्टमेंटल और विशेष परीक्षा के लिए लिए गए शुल्क को वापस करने का निर्णय लिया है। बता दें, झारखंड में मैट्रिक की परीक्षा के लिए चार लाख तीस हज़ार छात्र छात्रा ने आवेदन किया था। वहीं इंटरमीडिएट में तीन लाख चालीस हज़ार छात्र छात्रा परीक्षा देने वाले थे। मौसम विभाग के अनुसार सात और आठ जुलाई को झारखंड के मध्य भाग रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी व रामगढ़ में कहीं-कहीं भारी बारिश का पूर्वानुमान किया है। कहीं-कहीं गर्जन और वज्रपात भी हो सकती है। इसे लेकर विभाग ने येलो अलर्ट जारी करते हुए सतर्क रहने के लिए कहा है। मौसम विज्ञान विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि झारखंड के उत्तरी हिस्से संथाल परगना में भी कहीं-कहीं इसका असर हो सकता है। कहीं-कहीं भारी बारिश हो सकती है। बता दें, झारखंड में मानसून अभी सामान्य रूप से सक्रिय है। इस कारण राज्य के कई हिस्सों में बारिश हो रही है। एस्ट्रोफोटोग्राफिक हब बनेगा पलामू टाइगर रिजर्व, आठ अगस्त को होगी शुरुआत। देश में पलामू टाइगर रिजर्व में सबसे ज़्यादा डार्क साइट मिले हैं, जो कि हिमालय क्षेत्र की तुलना में ज़्यादा है। इससे अंतर्राष्ट्रीय फोटोग्राफरों के बीच इसकी लोकप्रियता बढ़ी है। ऐसे में यह अप्रसिद्ध वन श्रेणी होने के साथ साथ एस्ट्रोफोटोग्राफी हब बनने की ओर अग्रसर है। जानकारी के अनुसार डार्क साइट फाइंडर वेबसाइट में पीटीआर के बड़े हिस्से को बतौर डार्क साइट चिन्हित किया गया है। डार्क साइट वाली जगह पर लाइट पॉल्यूशन कम रहता है, जिससे एस्ट्रोफोटोग्राफी की जा सकती है। इसमें मुख्य रूप से खगोलीय तस्वीरें खींची जाती है। झारखंड में अब गर्भवती महिलाएं भी जुड़ेंगी टीकाकरण अभियान से। स्वास्थ्य विभाग ने राज्य की गर्भवती महिलाओं को कोरोना टीकाकरण अभियान से जोड़ने का निर्देश जारी किया है। बता दें, केंद्र सरकार द्वारा जारी प्रोटोकॉल के आलोक में झारखंड स्वास्थ्य मिशन समिति ने राज्य के सभी सिविल सर्जनों को इससे संबंधित आदेश जारी किया है। इसमें कहा गया है कि 18 प्लस वालों को कोरोना टीकाकरण से जोड़ने के बाद राज्य की पचहत्तर फीसदी आबादी टीकाकरण के लिए पात्र हो गई है। इसमें आधी आबादी भी शामिल है। ऐसे में गर्भवती महिलाओं को टीका लेने के लिए जागरूक करना जरूरी हो गया है। आदेश में सिविल सर्जनों से कहा गया है कि केंद्र सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन के हिसाब से राज्य में गर्भवती महिलाओं को जागरूक कर उनको टीका केंद्र तक पहुंचाने की जिम्मेदारी जिला में आपकी है।
स्कूलों में बदलेगा पढ़ाई का तरीका, दीवारें बनेगी ज्ञान का खजाना। स्कूल की दीवारें पर बने ब्लैक बोर्ड में तरह तरह के चित्र बनाकर सवाल हल करते बच्चे, पास में बने रंग बिरंगे चित्रों को देखकर उनके बारे में एक दूसरे से हो रही चर्चा, कुछ कदम दूर पेड़ पौधों के बीच जाकर तने, फूल पत्तियों के रंग, गुण, सुगंध और विभिन्न पहलुओं पर चर्चा करता विद्यार्थियों का एक और समूह। वहीं ओक और माचिस की तीलियों और कुछ कंकड़ के माध्यम से छात्रों के एक अन्य ग्रुप को गणित के सवाल चुटकियों में हल करना सिखा रही शिक्षिका। यह माहौल रांची के एक स्कूल का है, जहां पाणिनि शिक्षण पद्धति से पढ़ाई हो रही है। स्टेन स्वामी का मुंबई में निधन। रांची के नामकुम के रहने वाले खुद को मानवाधिकार कार्यकर्ता बताने वाले स्टेन स्वामी का निधन हो गया है। बता दें, चौरासी वर्ष के स्टेन स्वामी की मुंबई में इलाज के दौरान मौत हो गई। वे भीमा कोरेगांव मामले में मुंबई की जेल में बंद थे। उन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की हत्या की साजिश रचने का भी आरोप है। बता दें, भीमा कोरेगांव मामले में एनआईए यानी राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने उनके नामकुम स्थित आवास से उनसे पूछताछ की थी। इस दौरान कई सामान बरामद किए गए थे। इसके बाद उन्हें एनआईए ने गिरफ्तार किया था और मुंबई ले गया था। तब से वे मुंबई की जेल में बंद थे। रांची में निजी स्कूलों में फीस बढ़ोतरी के खिलाफ अभिभावक संघ ने किया प्रदर्शन। झारखंड अभिभावक संघ की ओर से सात वार सात गुहार कार्यक्रम के तहत सोमवार को अभिभावक संघ की ओर से लालपुर चौक में मौन प्रदर्शन का कार्यक्रम आयोजित किया गया। इसके तहत अभिभावकों ने कोविड नाइन्टीन गाइडलाइन का पालन करते हुए अभिभावक संघ के अध्यक्ष अजय राय के नेतृत्व में प्ले कार्ड के साथ मौन प्रदर्शन किया। संघ के द्वारा मुख्य रूप से झारखंड शिक्षा न्यायाधिकरण संशोधन अधिनियम 2017 का पालन जिले से लेकर स्कूल स्तर पर सुनिश्चित कराने, फीस के अभाव में ऑनलाइन क्लास से वंचित छात्रों को ऑनलाइन क्लास बहाल करने, कोरोना काल में ट्यूशन फीस के अलावा दूसरे शुल्क माफ करने, संबद्धता प्राप्त स्कूलों की पिछली पाँच साल का ऑडिट रिपोर्ट की समीक्षा करे राज्य सरकार आदि मांग शामिल है। मेडिकल प्रोटेक्शन एक्ट लागू करने के लिए गठित होगी कमेटी। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि राज्य सरकार चिकित्सकों को सुरक्षा प्रदान करने हेतु मेडिकल प्रोटेक्शन एक्ट लागू करने को लेकर गंभीर है। क्लिनिकल एस्टेब्लिशमेंट एक्ट में जो कमियां हैं उन्हें भी दूर किया जाएगा। इसे लेकर शीघ्र ही एक कमेटी गठित की जाएगी। कमेटी में चिकित्सकों के अलावा विधि विशेषज्ञों को शामिल किया जाएगा। मंत्री ने रविवार को इंडियन मेडिकल एसोसिएशन को यह आश्वासन एक वेबिनार के दौरान दिया।
झारखंड हाई कोर्ट में रांची के जगन्नाथ मंदिर से रथ यात्रा निकालने की मांग को लेकर जनहित याचिका दाखिल की गई है। बता दें, जगन्नाथ मंदिर न्यास समिति की ओर से यह याचिका अधिवक्ता कुशल कुमार ने दाखिल की है। झारखंड में छियालीस नए केस मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या इक्यावन सौ सत्रह है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या छः सौ नौ है। भारत में चौंतीस हज़ार छब्बीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख अंठावन हज़ार छः सौ उनतीस है। लॉकडाउन के बावजूद झारखंड सरकार की कमाई बढ़ी। कोरोना महामारी के कारण लगे लॉकडाउन के बावजूद झारखंड सरकार की कमाई में पिछले वर्ष के अपेक्षा इजाफा हुआ है। बता दें, वित्तीय वर्ष 2021-22 की पहली तिमाही में वाणिज्य कर विभाग का कर संग्रह छत्तीस सौ उनचास पॉइंट दो एक करोड़ रुपए रहा है, जो कि पिछले वर्ष की समान अवधि में हुई टैक्स वसूली तेईस सौ तेईस करोड़ से तेरह सौ पच्चीस करोड़ अधिक है। बता दें, अप्रैल से जून के मध्य जीएसटी व वैट दोनों के टैक्स संग्रह में वृद्धि हुई है। कई जिलों के उपायुक्त समेत इकतीस आईएएस अधिकारियों का तबादला। राज्य के इकतीस आईएएस अधिकारियों का तबादला कर दिया गया है। वहीं दुमका, बोकारो, धनबाद, कोडरमा, रामगढ़, चतरा और पाकुड़ के उपायुक्त बदल दिए गए हैं। कार्मिक प्रशासनिक सुधार व राजभाषा विभाग ने इसकी जानकारी जारी कर दी है। रामगढ़ के उपायुक्त संदीप कुमार सिंह को धनबाद का उपायुक्त बनाया गया है। वहीं पाकुड़ के उपायुक्त कुलदीप चौधरी को बोकारो का उपायुक्त बनाया गया है। इसके अलावा मनरेगा आयुक्त वरुण रंजन को पाकुड़ का उपायुक्त, हजारी नगर निगम की नगर आयुक्त माधवी मिश्रा को रामगढ़ का उपायुक्त, ग्रामीण विकास विभाग में संयुक्त सचिव आदित्य रंजन को कोडरमा का उपायुक्त, गोड्डा के उप विकास आयुक्त अंजलि यादव को चतरा का उपायुक्त बनाया गया है।